नमस्कार साथियों, आपने उक्त एग्ज़ाम की इंस्ट्रक्शंस तो पढ़ ली होगी। आपसे आशा है कि आप सभी उक्त इंस्ट्रक्शनों का पालन करेंगे। ट्रायल डिक्टेशन 10 सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। केवल काल ही नहीं, स्थान भी उनके उपयुक्त था। विराम। संभवतः भारतवर्ष के अन्य भागों की अपेक्षा बंगाल ने इस धक्के का अधिक अनुभव किया था। विराम। बंगाल में भी जीवन के इस नए स्पंदन का प्रभाव सबसे ज़्यादा कलकत्ता में ही दिख पड़ा। विराम। रविंद्रनाथ की प्रतिभा के विकसित होने में उनका पारिवारिक वातावरण भी सहायक था। विराम। उनका परिवार भारतीय जागरण के अग्रदूतों में था। विराम। उसने प्राचीन विरासत को छोड़े बिना ही नए जमाने की इस चुनौती को स्वीकार किया था। विराम। ब्राह्मण होने के नाते रविंद्रनाथ के प्राचीन भारतीय परंपराओं को बड़े सहज और स्वाभाविक ढंग से अपना लिया। विराम। वे केवल साहित्य से ही नहीं बल्कि संस्कृति में पिरोए गए धार्मिक और सांस्कृतिक आदर्शों से भी प्रभावित हुए। विराम। वे भूस्वामी वर्ग के थे, इसलिए मध्ययुगीन मुगल दरबार की मिश्र संस्कृति को बिना किसी हिचक के स्वीकार कर सके थे। विराम। इन दोनों बातों में वे संभवतः उन दिनों के अन्य ब्राह्मण जमींदारों से भिन्न नहीं थे, लेकिन वे उनमें से बहुतों के विपरीत आधुनिक जगत की नई धाराओं के प्रति भी सचेत थे। विराम। साथ ही प्राचीन और मध्ययुगीन भारतीय परंपराओं से सरोबार उनका परिवार पाश्चात्य शिक्षा और जीवन प्रणाली के अग्रणियों में भी था। विराम। रविंद्रनाथ की भारतीय विरासत अत्यंत समृद्ध थी और उनके मन में कोई व्यक्त या अव्यक्त द्विधा या द्वंद्व नहीं था। विराम। उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि को ध्यान में रखा जाए तो इस बात को समझना मुश्किल न होगा। विराम। उनका समंजस व्यक्तित्व उस भेदभाव से मुक्त था जो उनके बहुतेरे समकालीनों की शक्ति का ह्रास कर रहा था। विराम। मेन डिक्टेशन 10 सेकंड बाद स्टार्ट होगी। Yes, start. सीमित याददाश्त के कारण सौदों को दर्ज करने का एक माध्यम माना जाने वाला लेखांकन विषय आज ज्ञान की एक विशिष्ट शाखा बन गया है। विराम। प्राचीन समय में मात्र अपने स्वामी के प्रति उत्तरदायी समझा जाने वाला लेखांकन वर्तमान युग में संपूर्ण समाज के लिए भी उत्तरदायी माना जाने लगा है। विराम। सभ्यता के प्रारंभिक युग में लेखांकन कारिंदों या प्रबंधकों को उनके कर्तव्य निर्वाह में सहायता प्रदान करता था। विराम। यही कारिंदा लेखांकन वित्तीय लेखांकन प्रणाली की जड़ है। विराम। ऐसा विश्वास किया जाता है कि लेखांकन प्रणाली की उत्पत्ति ईसा से भी 4500 वर्ष पुरानी है। विराम। लेखांकन इतिहासकारों ने वेदों, रामायण एवं महाभारत में भी लेखांकन रिकॉर्डों का उल्लेख पाया है विराम। किंतु वर्तमान में प्रचलित दोहरा लेखा पद्धति केवल पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में विकसित हुई है विराम। इटली के वेनिस नगर के गणितज्ञ लुकास पैसियोली ने चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों को सर्वप्रथम प्रतिपादित किया विराम पैरा। औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप व्यवसाय के आकार एवं स्वामित्व का विस्तार हो जाने के कारण व्यवसाय संचालक एवं स्वामियों का उत्तरदायित्व बहुत बढ़ गया विराम। संयुक्त पूंजी वाली कंपनियों के रूप में स्थापित वृहत उद्योगों ने लोगों का जीवन स्तर तीव्र गति से विकसित किया है विराम। परिवर्तित सामाजिक आर्थिक विकास एवं कल्याणकारी राज्य की विचारधारा ने व्यावसायिक जगत में राज्य एवं लोगों की आशाओं को बहुत बढ़ा दिया है विराम। परिणाम स्वरूप व्यवसाय के बारे में सब पक्षकारों यथा विनियोगकर्ता, प्रबंधक वर्ग, समाज, सरकार, श्रमिक वर्ग आदि को संतुष्टि प्रदान करने के लिए लेखांकन ने भी अपने स्वरूप में परिवर्तन कर समाज के साथ कदम से कदम मिलाया और सौदों को दर्ज करने की क्रिया मात्र कहलाने वाला यह विषय आज एक सामाजिक विज्ञान के रूप में मान्यता प्राप्त करने लगा है विराम पैरा। समाज के सीमित साधनों का आवंटन करने के लिए इसकी तकनीकों का प्रयोग कर निर्णय लिए जाते हैं विराम। अंशधारियों एवं विनियोक्ताओं के हित की रक्षा करने के लिए वित्तीय विवरणों का प्रकटीकरण कानून द्वारा अनिवार्य बना दिया है विराम। वित्तीय विवरण व्यवसाय संचालन के परिणामों की एवं आर्थिक स्थिति की जानकारी देते हैं। विराम। इस प्रकार लेखांकन व्यवसाय में सूचना प्रणाली का आधार बन गया है, जिसके द्वारा व्यवसाय से संबंधित पक्षकारों को आवश्यक सूचना का प्रवाह किया जाने लगा है। विराम। लेखांकन के क्षेत्र में 1950 ईस्वी के बाद से प्रबंधकीय कार्यों में सहायता पहुंचाने के लिए प्रबंध लेखांकन के रूप में एक नई दिशा का विकास हुआ है। विराम। अब लेखांकन एक पेशा बन गया है। विराम। लेखांकन के अपने निश्चित सिद्धांत एवं मान्यताएं हैं जो देश व काल की विभिन्नता के बावजूद भी एक ही तरह से अपनाए जाते हैं। विराम। यद्यपि ये सिद्धांत विशुद्ध विज्ञान की तरह अकाट्य नहीं है और इसीलिए इसे विज्ञान की एक अन्य शाखा सामाजिक विज्ञान में वर्गीकृत किया जाता है। विराम। लेखांकन के विकास का सबसे नया क्षेत्र सामाजिक दायित्व लेखांकन है, जो व्यवसाय द्वारा समाज को प्रदान की जा रही सेवाओं एवं समाज से प्राप्त की जा रही लागतों का लेखा रखता है। विराम। इससे समाज की व्यवसाय के प्रति जागरूकता बढ़ती है। विराम। लेखांकन समाज के भले के लिए है, सामाजिक उद्देश्य को पूरा करता है, सामाजिक प्रगति में योगदान देता है एवं समाज की प्रगति के साथ जुड़ा हुआ है। विराम। अतः इसे सामाजिक विज्ञान के रूप में जाना जाता है। विराम। पैरा। लेखांकन के कार्य। लेखांकन के मुख्य कार्यों को निम्न प्रकार वर्गीकृत किया जा सकता है। विराम। रचनात्मक कार्य। व्यवसाय में लेखांकन प्रणाली की स्थापना करने के लिए उत्तरदायी व्यक्ति लेखाकार। व्यवसाय का आकार प्रकार प्रकृति आदि के अनुसार उसके प्रारूप का चयन करता है। विराम। विभिन्न प्रकार के पैमानों का डिजाइन, पुस्तकों की संख्या आदि का निर्धारण करता है। विराम। इन कार्यों में लेखांकन संबंधी सूचनाओं को उचित रूप में प्रकट करना, अशुद्धियों एवं छल कपट पर नियंत्रण करना आदि भी शामिल है। विराम। पैरा। संलेखात्मक कार्य। लेखांकन के इस कार्य में सौदों को उनकी प्रकृति के अनुसार विभिन्न प्रारंभिक बहियों में दर्ज करना, उनकी खतौनी करना और अशुद्धियों की जांच के लिए तलपट तैयार करने के कार्य।